हे अबरिवन दिस भारत फोम पडाकु डोट कॉम सो यार आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुपरहनेड एक्जाम में कौन-कौन से डोकुमेंट रिक्वाइड है या जब आप रेजिस्टरेशन करोगे तो आपको कौन-कौन से डोकुमेंट के जुरूरत पड़ तो फिल करने की जुरूरत हो तो उसमें आपको वू डोकुमेंट अप्लोड करने पड़े तो आप सी रिकेस्टर की अभी उनको च्यार कर लेकियं तो वह कौन-कौन से डोकुमेंट है व मापको बता देता हूं तो या सबसे पहले आप सभी सी रिक्वेस्टर अग्र आप आपको आपको बताने जारों कि आपको बताने जारों कि आपके लिए क्ली कोणको से डोकिमेंट रिक्वाइड है सो देखिए सबसे पहले आपके पास आपका पूरा नेम है इस साइड आपको Sari Trails दिखाए दे रही होगी सबसे पहले आपका एक नेम है वह आपको वही लेना है जो आपके अधार कारण और जो आपका स्कूल में चल ला है सहते हैं वह जा उसके बाद में आपके पेरेंट्स का कॉंट wrecked नंबर या आप अपना कॉंटेक्ट नंबर दे सकते हैं उसके बाद में आप अपने email ऑडे यह भी तीन चीज़े जो की सबसे common चीजिए हैं जो हर बार मांगी जाती है उसके बाद मे आपके प्रूफ उसके बाद ने आप से पुछा जाएगा कि आप गोविमेंट स्कूल से हो या प्राइवेट स्कूल से वह आपको यहां पे फिल करना होगा उसके बाद ने आप से पुछा जाएगा आपके पापा का नाम से इंगम इसके एक फोटो ग्राफ है वह का इसके बाद में आपके पास वमी चाहिए अगर यह नहीं है तो भी से त्यार करबार लीजेश और जो नाइंत का रिजल्ट है वो आपको आपको स्कूल से त्यार करवाना पड़ेगा जैसे आज छूटी है तो आप मंदे को वो फॉर्म पूरा त्यार करवा सकते हैं अपना रिजल्ट त्यार करवा लिजीगा और यहां पर फिर आप अपने एक्जाम में फिल आउट कर सकते हैं तो यह थे कुछ इंपोर任 ड दिएक्जाम में अपने बटयार के बटयार शुपरह में आपको एक चीज ओर आर्ड करना आनने वाली latest report की notification अब से पहले देखने को मिलते हैं SuperHandit exam से लिटे जो भी आपकी queries आप comments पूछ सकते हैं SuperHandit exam के बारे में आपको पूरी detail एक video description में एक article दिया जार है उस article से आप पढ़ सकते हैं इसके असास साथ SuperHandit के practice set भी हम अपने telegram पर website पर चला रहे हैं Jai Bharat, thanks for watching this video, stay tuned, stay blessed, bye guys